हमेशा ये कहते हैं है कि the only thing constant in life is change और ये चेंज जो है एक continuous process है वो हर वकत हो रहा है और ये हमारे उपर है हम उसको कैसे अपनाएं कैसे उसको accept करें मेरे खुद के केस में मेरे हजबन की जब प्रांस पर हुई और वहां रहने गए उस दौरान मैंने स्टिचिंग सीखने शुरू करी जिससे मैं क कुल्टिंग सीखना शुरू करने लगी और फुल्टिंग करते हो मुझे इतना मजा आने लगा मेरा जो उस कुल्टिंग कम्यूटी से के साथ एक इतना प्यारा बॉंड बन गया है और वो बॉंड मुझे यहां तक ले आया है एक जो नाता उनके साथ बन गया है के simply beautiful is born in my life जो एक छोटी सी कंपनी है जो मैंने शुरू की है जहां मैं पूरे भारत से अलग-अलग प्रांतों से अलग-अलग चोटी-चोटी जगाहों से कपड़ा पनवाने की गोशिश कर रही हूँ स्पेशली हमारे लिए जो क्विल्टिंग के लिए है और ना कि हम सिरफ अपना इंडिया में उसको यूज करें सब लोग शेयर करें लेकिन दो वर्ल्डों वो मुझे हर बार ये मुझे लगता है के थांग गॉड आइवस ओपन तो चेंज हर बोड पे मुझे नहीं पता थ अधर मैं तरुना से थी सिंप्री मुरिफुल से आज एक चोटा सा प्यारा सा क्यूट सा प्रोजेट लेकिया हूं जिसकी जो ब्लॉक है वह फ्लाइंग की जो प्लॉक है चोटा वाला इसको फ्लाइंग कीज के नहीं है और हमने उसको ऐसे असेंबल किया है कि इसका अब नाम है डश्मेस पजल तो आज हम इसको बनाना दिखेंगे और हमने होट पाज बनाये हैं यानि आपके जो गरम परोसने वाले खाने हैं ताल है तबजी है आपकी जो में डिश है वो आप इस पे रख सकते हैं इसके लिए हम सबसे पहले हम रेट कलर को लेते हैं हम इसको अच्छे से फोल्ड करेंगे दोनों एंस से जो सेल्वेज एंस हैं इनको हम अच्छे से मिला लेंगे हमेशा की तरह जैसे मैं कहती हूं कि इसको थोड़ा सा ट्रिम कर लीजिए इसको हम जो हमारा साइज है वो है 5 & 1 4th of an inch we have 1,2,3,4,5 & 1 4th so 5 & 1 4th अब यह हमारे दोनों स्ट्रिप्स तयार हैं और हम इनके स्क्वेर्स बनाएंगे तो स्क्वेर्स के लिए पहले तो हम सेलवेज को ट्रिम कर लेंगे अब हम इनके स्क्वेर्स बनाएंगे 1,2,3,4,5 & 5 & 1 4th आपके बहुत सारे यह वाले स्क्वेर्स तयार कर लीजिए तो अब हमारा जो लास कपडा है एक हिसको काटेगे इसका साइज थोड़ा अलग है आप देखें के यह जो हैं ट्रांगल के हना है और यह जो हमने साइस बे लगा जाए वा स्क्राइव क्रिम करेंगे में हम इस वैबरिक को ये हमारा जो साइज है वो है तू इंचिस hasn इंदि को पॉने तीन इंच मेस्पैं जो पॉन एंचित पॉने दीन इंच जाला स्टेम का टे वाक कैशाला से है हमने जो स्ट्रेप की चोड़ायी है वह Sum당 इंच है तो हम इसको भी पहुने तीन इंच से काटेंगे वान टू एंट्री अब यह चोटे वाले स्क्वेस हैं हम इनको यहां पर ऐसे पॉजिशन करके एक अब आप दोनों कलर्स एक ले लीजिए तो इसको देखिए थोड़ा सा क्रीज है तो मैं इसको फ्लाट करूंगे आइनिंग इस वरी इंपॉर्टन प्रेस आप हर स्टेज पे कर लीजिए जरा भी वो अनीविन ना लगे अब आप देखिए हम ये सीधी तरफ कर रहे हैं स्ट्रेट साइड पे ये लाल के कोने से मैंने ये वाला स्कुरेर फिक्स किया है देखिए कोने से कोने मिलाया है और हम एक और स्कुरेर लेके दूसरी तरफ इसको पिन आप कर देंगे मुझे ये जो फ्लाइंग गीस है एक बहुत ही मज़ेदार पजल लगती है कि ये तीन कलर में भी कितने सारे तरीके से आप इसको बना सकते हैं अरेंज कर सकते हैं जैसे वह मैथमेटिक्स में हमने किया पर्मुटेशन और कॉंबिनेशन ये बिलकुल बहुत सारे हमको वरा इस वकद मेरी मैच स्टीचर किती खुश हो रही होगी सुनके जहां भी वह होगी कि मैं बहुत बहुत परेशान होती थी पर्मुटेशन और कॉंबिनेशन के साथ ये जो लाइन खेचे इस पर स्टिच नहीं करेंगे इसके क्वाटर इंच लेफ्ट और क्वाटर इंच रा है अब मैं दूसरी तरफ पॉटर इंच का सी नहीं हुआ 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 है यह हमारी चेन तयार हमारी देन तयार अब हम इसको कट करेंगे अब हम इसको एक बार और ट्रिम कर लेंगे काट लेंगे अब जब हम इसको खोलेंगे तो आप देखेंगे कि आप इस तरह से यह ट्रैंगल पीछे करेंगे जो चोटे ट्रैंगल बन गए इसको पीछे करेंगे यह जब आप आइन करेंगे तो पहले इसको रोल आउट कर लेंगे मैं जानती हूँ कि आप लोगों को पता है कि मैं हर बार कहती हूँ कि मुझे यह खोल के पसंद है वह अभी एक स्टेप एक्स्ट्रा कर लेंगे यह डिपेंड करते हैं आपके पास कितना टाइम है और कितने स्टेज़ेस पर आप इसको फिनिश करना जाते हैं कि हमने खोल दिये अभी मैं फिर आपको यह दो दिखा देखियो थोड़े से और छोटे वाले स्क्वेश जो है उनमें फिर से डाइगनल लाइन बना सकते हैं अब आप देखिए कि कैसे मेरा एक स्क्वेर के साथ रेखिए यह हमारे एक ब्लाक और एक रेड यह स्क्वेर था जो हमने काटा था और अब हमारे कितनी फ्लाइंगीज बढ़ जाएं इसे तो फिर से यह एक स्क्वेर लिया मैंने लाइन उपर अंदर राइट साइड यानि अगर यह प्रिंट होता और एक राइट और र लाइन के दोनों तरफ वाटर वाटर इंच पर आप सिलाई करेंगे यह आपकी सेंटर लाइन है आप उसको ध्यान रखिएगा अब हमने यह एक साइट कर लिया है एक तरह से चेंड पीस कर दिया है दूसरी साइट सेम थिंग वाटर इंच तीम अलाउंस याद रखिए के यह एक बहुत क्रिएटिव प्रोजेक्ट हो रहा है विच दवरी आर्टिस्टिक थिंग और यूल आपकी साइट के आपकी पीपल रहा है और सबसे बड़ी चीज जो उनकी होती है वो अगर उनको कोई चीज नहीं आती वो सीखने की कोशिश करते हैं अब आप देखिए हमने वोजो तो बड़े स्कुर्स काते थे उसमें से यह हमारे एक दो और चार फ्लाइग जीज तयारों और आप देखिए मेरे इस होट पैट बें मुझे कित्पे चाहिए एक दो तीन चार और एक दो तीन चार और मेरे वो तहीं आप देख रहे हैं कि जहां हमने जोड़ा है वहां पे यह थोड़ा सा कपड़ा बहार आया है देखिए यह जो फैब्रिक है हमारा बहार आ रहा है देखिए बिल्कुल एक डॉग या काट बिली या कुत्ते के कानों की तरह है इसको बुलाते भी डॉग यह आप को भी पैटल में देखेंगे तो उसके लिखा होगा ट्रिम डॉग यह तो हम यह डॉग यह अब ट्रिम कर देते हैं मैं हमेशा क्योंके दो कलर से काम कर रहे हैं तो मैं अल्टरनेट वो ट्रिम करूंगी ब्लाक एंड रेड तो फिर हमारा प्रोजेक्ट असेंबल होने में बहुत जल्दी हो जाता है मैं हम इसको हमने ट्रिम कर लिया हैं ट्राहों को और आप हम इनको ऑसेंबल करेंगे तो इसमें हमने जो किया है जो हमने से inheritance किया है तो आप देखेंगे कि जब आपने इनको प्रेस किया यह आपका extra निकला हुआ है भाव तो यह आपकी seam allowance है अब जब आप इसको जोड़ोगे इसके साथ तो वो अपने आप stitch हो जाएगा इसको काटिएगा नहीं याद रखेगा यह यह जो ट्रैंगल है यह उपर है और यह इसके उपर भी ट्रैंगल है तो जब आप इसको फिक्स करेंगे तो यह अपसाइड डाउन हो जाएगा उपर वाला एक ऐसे होगा एर एक आपसेट साइड़े होगा और अब हम इनको स्टिच कर देंगे हमारी चेन तयार अलक कर लीजिए आप इसको प्रेस करेंगे हम तो अब हमने यह जो चार हैं इनको बहुत अच्छे से प्रेस करके सेट कर दिया है और अब हम इन चारों को असेंबल करेंगे यह देखिए हमारी फिर्की बनती चारी है सेम वे अब इनको आप जॉइन कर लीजिए दो लाइन जिदर से दो लाइन जिदर से देखिए मेरे रेडी है अब आप देखिए हम यह जो विंड मिल है पिन भी फिर्की जो है इसको हम यहां से जॉइन करेंगे यह जब इतना लेंथ हो जाया और फिर हम जब मिलाएंगे तो सेंटर से शुरू करिए हमेशा देखिए जहां पर यह हमारी प्रेस खुली हुए दोनों तरफ पॉइंट आप इंटरसेक्शन है वहां से शुरू करिएगा और आप इसको पहला पिन इसके तरफ फिर दूसरा इस साइड पर ने हमने प्रेस लेख वड़े राइगा और वे रेडी तो रॉल पिन निकाला मत भूलिये शुरू इस मेशीन की सुई तूट सकती है जैंकल पुल भी दोनों पीछे से तरफ दूसरा इस आप चाहिए के जैनिकल सब और एंड इस रेड़ी अब इसको फिनिश करते हैं तीन लियर बनाने होंगे यह जो हमने अभी बनाया है यह सबसे ऊपर का लेयर है टॉप लेयर इसके अंदर हम एक फिलिंग करेंगे जिसको पैडिंग बोलते हैं या बैटिंग बोलते हैं आम शुर अगर बैटिंग बोलेंगे और एक लास्ट फाप्रिक लास्ट लेयर आप इसी नाफ से इस फाप्रिक को काट लीजिए और बहुत तरह की बैटिंग मिलनी हैं बजार में यह जो मेरे पास इस वकत है इस कॉल्ड फ्यूसिबल बैटिंग आप देखने होंगे इसमें दाने दाने ह है तो जब आप इसके साथ इसको फिक्स करेंगे आपके प्रोजेक्ट के साथ तो यह इस तरह से आएन हो जाए है तो यह ने दोब्लास्ट लेयर है मेरे इसकी प्रोजेक्क की मैं उसको लगा रहे हूं ये तीन लेयर है है यह कॉल्ड सान्विच ब्लॉक इंदे कुलिटिंग वर्ल्ड और क्योंकि यह हमारा बहुत छोटा सा प्रोजेक्ट है यह सिर्फ हॉट पैट्स है तो हम इसको सिर्फ एक बस क्रॉस करके देखिए मैंने सिर्फ एक सिलाई लगाई यह दोनों तरफ इसको बस सेटल कर दिया है यह मेरी एक साइट तयार अब मैं जूसी साइट पर आ गए यह हमारा व्लॉक प्रेडी हो गया है अब हम लास्स स्टेज पर आगे हैं बॉर्डर बनाने के जो इसको वाइंडिंग भी बुलाते हैं और इसमें क्योंकि यह हमारा चोटा प्रोजेक्ट है सिर्फ एक हॉट पैट का तो हमने धाई इंच थिकनिस का यह रेड पाप्रिक क और आप इसको जोड़ लीजिए अब मैं इसको एक को होरिजॉंटल और एक को वर्टिकल यानि एक इसको ऐसे लगाई और यहां पे यह देखे में पॉइंट कितने नजदीक से मिलाया है मैं इनको पो कर दूँगी एक लाइन कीचेंगे हम इसमें एक डाइगनल बना दीज से यहां पे आप देख रहे हैं कि मैंने सेल्वेज नहीं काटा क्योंकि यह अभी कट जाना है और हमने यहां पे जो लाइन खेची थी उस पे से लाइक है पॉर्टर इंच दूरी पर नहीं की कि वह ब्लॉक था यह हम सरफ बाइस बाइंडिंग बना रहे हैं तो इसको आप लाइन पे ही वह करिए और फिर आप वाटर इंच पे इसको कट कर दीजिए अब देखिए आप कितना नीट हो ग फिर से फ्लाट कर देंगे ओके यह ऐसे होगे आपको जो मैं कह रही थी कि यह जो पाइपिंग है तकरीबन हमारा जितना वेरें टेर होता है हमारी चीजों का वह पाइपिंग से होता है पाइपिंग घिज जाती है कपड़ा फटा हुआ लगता है तो हम क्या करते हैं इसको अब मेरे ब्लॉक पे हम इसको लगाएंगे कैसे पहले तो यह जो एक्सेस है यह जो एक्सेस बैटिंग है हम इसको ट्रिम आउट कर देंगे किनारे से नहीं करेंगे इसको हम वह टर्न आराउंड करेंगे तो इसके लिए आप देखिए jar fare उतना कपड़ाigram श्र Fields करना आप देखो गाभी चौना है यह सेम टैप्मी क्या आपका कोई भीपड़े से बड़ा प्रोजेक्थ यही टैक्नीक है पोई बदलाओ नहीं इसमें यह जो कोना है यह हम यह कोना बनाने लगे है अधिया इतना नीथ ओक ड़रे तो आपको दि कि हमने यहां पर आके सको छोड़ा है को उत् rook लंगता हैा डिलाट बहुत खाको ऐओं ल 티 Doesn't की आप यहां पर यह को लेप किया ट्राइंडल बन गया देखे चोटा सब्शनले बन गया है लेफ्ट में और मैंने यहां उंगली रखी है और मैने उसको तॉरन वर कर दिया है Oh no Just money पाइपिंग का कपना है मेन उसको टउन ओवर कर दिया है simply इस तरह से दिखिए किस वह सिम्हें मनें turn किया है यह पर लगा लीजिए और अब मैं अपना को पाइपिंग कनटिनु करूंदE कि अपिए अब मैंने ये लास्ट पॉइंट पर आगे हूं जहां ये हमने स्टिच नहीं किया है और अभी आपको पता चलेगा कि क्यों ने किया हमने आप देखिए हम खाली इसको फिक्स करेंगे ये कोने को तो अब आप देखिए ये मैंने ये जो फ्लैप पहले वाला है उसके अप्रॉक्सिमिट साइज से मैं इसको काट लूँगी अब हम इसको फिनिश कैसे करेंगे ये जो है एक साइट को हम यहां से ऐसे मोड लेंगे ये ऐसे मेने मोरा है ओ इस सपरही। और इनके पीच में इस जिसको मोड़ा है उसके पीच में मैं वो जो पहले वाली पाइपिंग है वो मैं डाल दूँगी देखिए यह कैसे जुड़ गया है और यह फोल्डेड है तो इसमें वो रेशे नहीं निकलेंगे धागे नहीं निकलेंगे अब मैं इसको फिनिश कर दूँगी यहां पर एक पिन लगा देंगे इस तरह से कर दो दूँगी कर दो दूँगी और यह हमारा जो है यह फिनिश प्रोटक्ट तयार हमारा प्रोजेक्ट और इतने जल्दी और कितना सुन्दर बन गया है देखिए कितना नीट ब्यूटिफुल नाइस आप इसको ट्राइज जरूर करिएगा आपको बहुत मजा आएगा झाल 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 झाल